हरे गाई गैसो ये वीडियो 야प पु के लिए शोल्डर का आपका राउंड शेप कैसे आता है क्यावर्काउट करने वालबा मैं क्या वर्काउट आपको बताने वाला हूं कैसे करना है कितने सैट रहेंगे इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा अगर आप भी चाहते हैं आपका जो शोल्डर का शेप है राउंड हो जाए बड़ा सा लगे तो बहुत चीक साइस बताने वाला हूं और कितने सेट रहेंगे इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा ध्यान से देखो इसकिप मत करना आपको समझ नहीं आएगा स्टार्टिंग से आपको बता रहा हूं अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करना चले शुरू करते हैं मेरा नाम है सुहल आप देख रहे हैं सुहल फिटनेस मोटिवेशन तो बात कर रहा था सूल्डर की आपके जो आपका राउंड शेप आप जलसे देख रहे हो यह यह शेप अगर नहीं आ रहा है तो क्या रीजन है कौन सी एक्सराइज है जो आपके लिए बैस रहेगी कितने इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूं भाई के साथ बने रहा हो और वीडियो को लाइक शेयर कॉमेंट जरू करना कैसा लगा वीडियो भाई को इंस्टागाम पर फॉलो कर सकते हो डिस्की चैनल लिंक है इंस्टागाम पर तो बात करते हैं आपके इस शेप क कि आपका राउंड शेप इसके लिए है बैस एक्साइज पेस अंडोल प्रेस जो है बहुत अच्छे एक्साइज है कि आपको मैं बताऊंगा क्या क्रेक्ट फॉर्म होनी चाहिए कैसे करते हैं और कितने सैट होंगे तो गैस इस्टेंडिंग अर्नोल प्रेस करके दिखा र यह मूव किया इसको अपर ले जाना है नीचे फिर राउंड शेप में लेकिया आना है सामने से देख सते हो लाक दिस वान शेक सी दिस जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं कि यह डंबल को ज्यादा नीचे मूँ आप ऐसे करेंगे ज्यादा नीचे लिके नहीं जाएंगे इंजरी होने के चांस हो जाते हैं हैं हैवी वेट ना ले अठारा का रप वार्मॉफ सैट लगाने हैं आपको और इसके बाद सोला चौद यह आपके वर्किंग सैट रहेंगे अब देख सकते हो जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूं जहां तक मैं लेकर आ रहा हूं वहां तक आपको मूफ करना है आपका राउंड शेप शोल्डर का डेपनिटली बन जाएगा वोईस रिकॉर्डिंग की वज़े से कुछ प्रॉ यह मैक पे अवाज आनी बंद हो गई थी मैं पीछे से रिकॉर्ड करके इसको मैं अपडेट कर रहा हूं तो मैं यही बता रहा हूं गर आपको भी राउंड शेप चाहिए अपने शोल्डर का तो यह एक्साइज अपने शिडूल में जरूर एड़ करें जिस दिन भी आप जरूर करें उसमें यह एक्साइज जरूर करें वीडियो को देखने के लिए त्shoe मुझए मैं कर सकते हैं वजह ओननाजनिये के लिए मैंने कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो